So hello everyone welcome back to my YouTube channel so guys आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भाई Hero Xtreme 125R के बारे में, जो कि रिसेंटली लॉन्च की है हीरो ने। बहुत ही पावरफुल बाइक है ये 125 सीसी की। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, मैं वीडियो में आपको आगे बताऊँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यूजली देखो इंडियन मार्केट के अंदर जितनी भी 125 सीसी की बाइक चल रही है मतलब कि 125 सीसी की बाइक चल रही है के टी ड्यूक 125 को अगर छोड़ दिया जाए तो भाई सबसे ज़्यादा पावरफुल इंजन हीरो ने इस बाइक के अंदर दिया है। 125 सीसी की होंडा की भी बाइक्स आती है बट वो उतनी पावरफुल नहीं है। हीरो भी खुद 125 सीसी की बाइक्स बनाता है बट वो भी उतनी पावरफुल नहीं है। एक के टी एम ड्यूक 125 को अगर छोड़ दिया जाए तो भाई ये सबसे ज़्यादा पावरफुल इंजन वाली बाइक है। अब मैं इसके आपको स्पेसिफिकेशन और फीचर बता देता हूँ कि भाई इसमें इंजन कितना दिया है और और जो अदर 125 सीसी की बाइक चल रही है, उसमें कितना इंजन दिया गया है। नॉर्मली जो 120 सीसी की बाइक आती है ना, उसके अंदर इंजन की पावर आती है 8 से 9 बीएचपी हद मार्केट 10 बीएचपी दे देती है बट इसमें जो आपको पावर दी गई है मतलब कि Hero C B Xtreme 125R के अंदर जो पावर दी गई है, वो दी गई है भाई 11.4 बीएचपी की। और अगर इसके मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो भाई इसके अंदर टॉर्क भी बहुत शानदार दिया है हीरो ने। लगभग 11 न्यूटन मीटर का इस बाइक के अंदर टॉर्क दिया गया है। तो भाई मेरे हिसाब से अभी तक किसी भी बाइक के अंदर इतना टॉर्क नहीं है 125 सीसी की बाइक में, जो कम्यूटर बाइक है, ड्यूक 125 की बात नहीं कर रहा, अदर सीबी शाइन 125 और स्प्लेंडर वगैरह की बात कर रहा हूँ, जो भी मतलब जैसे टीवीएस राइडर वगैरह है, इन सब की बात कर रहा हूँ, उसके अंदर भी भाई इतना टॉर्क नहीं है जितना कि टॉर्क इसके अंदर दिया गया है। मतलब 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क भाई मायने रखता है 125 सीसी की बाइक में। मतलब 11 न्यूटन मीटर का जो टॉर्क है भाई वो मायने रखता है 125 सीसी की बाइक में। तो भाई इस बाइक की ना टेस्ट राइड लेनी बनती है, जैसे ये शोरूम पर जाएगी तो मैं इस बाइक की एक टेस्ट राइड वीडियो जरूर शूट करूंगा। सो, अब इसके माइलेज की बात करते हैं। माइलेज भाई कंपनी जो क्लेम करती है ना, वो करती है 63 के एम पी एल के आसपास। मतलब कि 60 के एम पी एल भी अगर बाइक दे देगी तो बहुत शानदार माइलेज है इतनी पावर में। वैसे तो जो 12 बी एच पी है देखा जाए तो वो भाई आपको एफ जी वन फाइव के अंदर मिलता है यामाहा की, 12 या 13 बी एच पी के आसपास है, और इतनी पावर आपको 125 सीसी में मिल रही है। और दूसरी बात माइलेज भी धांसू मिल रहा है, तो यार ये बाइक मेरे हिसाब से सक्सेस हो जाएगी, क्योंकि इसके स्पेसिफिकेशन पढ़ के मेरे को भाई ऐसी फील आएगी मार्केट में सक्सेस हो जाएगी बाइक। 124 सीसी का single cylinder air cooled engine है इसके अंदर, फ्यूल इंजेक्टेड इंजन है ये, एयर कूल्ड इंजन ही आएगा यार 125 सीसी के अंदर, लिक्विड कूल्ड तो आएगा नहीं। और एयर कूल्ड भी भाई बढ़िया इंजन होते हैं जितनी सीसी इस बाइक के अंदर दी गई है। फ्रंट डिस्क मिल जाते हैं भाई इसमें 240 एम एम के, बहुत ही शानदार फ्रंट डिस्क दिया गया है बाइक के अंदर, काफ़ी बड़ा डिस्क दिया गया है। रियर में ड्रम ब्रेक दे रखे हैं इसमें 130 एम एम के, लेकिन ड्रम ब्रेक भी भाई सही है। बाकी भाई सिंगल चैनल एबीएस या डुअल चैनल एबीएस की बात करें तो हो सकता है इसके अंदर आपको सिंगल चैनल एबीएस ही देखने को मिले, या हो सकता है आपको सिंगल चैनल एबीएस भी देखने को ना मिले। सीबीएस ब्रेक सिस्टम इसके अंदर हो सकता है कंपनी दे, क्योंकि जब बाइक आएगी ना यार टेस्ट राइड करेंगे तभी प्रॉपर पता लगेगा कि इसके अंदर सीबीएस है या सिंगल चैनल एबीएस है। वैसे बहुत सारी जो साइट्स हैं उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि भाई सिंगल चैनल एबीएस है, और बहुत सारी साइट्स ने मेंशन किया है कि सीबीएस है। बाकी फ्रंट टायर सेक्शन की बात करें तो 90 90 का इसमें आपको फ्रंट टायर सेक्शन मिल जाता है, 17 इंच का व्हील साइज मिलता है। 90 90 का जो व्हील साइज है वो भी बहुत बढ़िया है, मतलब टायर सेक्शन है वो भी बहुत बढ़िया है। रियर वाला टायर सेक्शन जो है 120 का मिल जाता है। अलॉय व्हील एज स्टैंडर्ड इस बाइक में आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके सिमिलर्स में भाई बहुत सारी बाइक आती हैं, जैसे कि टी वी एस Raider 125 हो गई, बजाज पल्सर 125 हो गई, होंडा शाइन 125 हो गई, बजाज पल्सर एन एस 125 भी हो गई, हीरो सुपर स्प्लेंडर एक्स टेक आती है एक बाइक वो हो गई। तो ये सारी बाइक्स हैं, बट मुझे नहीं लगता कि वो जितनी बाइक हैं इस बाइक का मुकाबला कर पाएंगी परफॉर्मेंस में भी और माइलेज में भी। फ्रंट सस्पेंशन इसमें मिल जाता है आपको थर्टी सेवन एम एम का, एंड रियर वाला जो सस्पेंशन है वो हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर ही मिलते हैं। फ्रेम भाई इसके अंदर डायमंड ट्यूब दे दिया है जो कि होंडा शाइन के अंदर आता है, और स्विंग आर्म जो है वो ट्यूबलर है फैब्रिकेटेड। बाकी टोटल वेट है इसका 136 के जी एंड 10 लीटर का इसमें आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस बहुत शानदार दी गई है इसके अंदर 180 एम एम की, बहुत ही अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस है 180 एम एम की। सीट हाइट जो है 794 एम एम दी गई है। 794 एम एम का मतलब है कि अगर आपकी हाइट 5 फुट 2 इंच भी है या 5 फुट 3 इंच भी है तो आराम से आप इस बाइक को शानदार तरीके से राइड कर सकते हो। बाकी स्पीडोमीटर, टैकोमीटर, ट्रिप मीटर, ये सारी चीज़ें भाई आपको इसमें डिजिटल में ही देखने को मिलेंगी। कहने का मतलब यार ये है कि 125 सीसी के हिसाब से बहुत अच्छा इंजन आपको दिया है हीरो ने, बहुत अच्छा टॉर्क आपको दिया है हीरो ने। Seat height, ground clearance and fuel tank capacity भी बहुत अच्छी दी है बाइक के अंदर। कर्व वेट भी बहुत शानदार दिया है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं इसके अंदर जिसको आप ना नहीं कर सकते, क्योंकि ये बाइक जो है भाई मेरे हिसाब से बहुत चलेगी मार्केट के अंदर। एक बार ये बाइक टेस्ट राइड के लिए आने दो, फिर कंफर्म हो जाएगा कि ये बाइक कितने पानी में है। सो अब बात कर लेते हैं गाइस इस बाइक के प्राइस की। सो भाइयों इस बाइक का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है 97,000 से लेके 1 लाख रुपीस तक। मुझे लग रहा था कि भाई इस बाइक का जो प्राइस है वो 1,40,000 रुपये के आसपास जाने वाला होगा, क्योंकि इसके जो ज-, क्योंकि इसके अंदर जो फीचर्स और स्पेसिफिकेशन दे रखे हैं उस हिसाब से ये लग रहा था कि 1,30,000 1,40,000 रुपये के आसपास इस बाइक का प्राइस आएगा। बट इस बाइक का जो एक्स शोरूम प्राइस है भाई वो है 97,000 से लेके 1 लाख रुपए तक। तो जैसे ही बाइक भाई टेस्ट राइड के लिए अवेलेबल होगी एक वीडियो शूट कर देंगे, क्योंकि इस बाइक की टेस्ट राइड लेना तो भाई बनता है। सो गाइस इस वीडियो को रखते हैं इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Keep loving, keep supporting guys.